आप सभी को राधे राधे। आज है 22 नवंबर और 22 नवंबर 2023 के haryana current affair इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। आइए सेशन की करते हैं शुरुआत। आप सभी को राधे राधे। प्यारे बच्चों, कल आपसे सवाल जो पूछा था उसका सही जवाब क्या रहेगा कि छठ पर्व पर पूर्वांचल वासियों को महत्वपूर्ण सौगात देते हुए किस जिले में छठ पूजा के लिए समर्पित तीन घाटों के निर्माण की घोषणा की है, जिनके निर्माण पर पाँच करोड़ रुपए की राशि खर्च की जाएगी। तो इस सवाल का जो ठीक आंसर था वो क्या था? पानीपत था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका परफेक्ट था। आज का जो पहला करंट अफेयर हो उससे पहले आपको बता देता हूं कि आधारशिला बैच Star IQ Application पे एक्टिव है। 24 तारीख से इसे स्टार्ट किया जा रहा है। तब तक आपके इसके बैच के प्राइजेस है वो बड़े रीजनेबल है। उसके बाद इसके प्राइजेस हाइक हो जाएंगे। तो अगर आपने तैयारी करनी है और आपको ज़रूरी नहीं है खैर आप एचपीएससी की ही प्रिपरेशन करें, आप अगर कोई भी और एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं जिसमें आप लोगों को पॉलिटी पढ़नी है, ज्योग्राफी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स और आपका haryana GK, current affair, national international, Haryana का करंट अफेयर, ये सब्जेक्ट आजकल नॉर्मल सभी पेपर में आते हैं, तो भी आप इस बैच को ले सकते हैं। सटीक तरीके से हर प्रकार का आपका बेस या फाउंडेशन प्रिपेयर कर दिया जाएगा इस बैच के अंदर। दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज का पहला कि Haryana electricity regulatory commission HERC के चेयरमैन अभी हाल ही में कौन बने हैं। तो पहले तो इस सवाल का ठीक आंसर जानते हैं, वो है नंदलाल जी बने हैं। ऑप्शन नंबर सी ठीक है, Nandlal Sharma. Haryana electricity regulatory commission HERC के चेयरपर्सन जो है ना नंदलाल शर्मा के नाम पे मुख्यमंत्री जी ने मोहर लगा दी है। <clears throat> और एक तो बात ये याद रखना, दूसरी बात ये याद रखना कि नंदलाल जुलाई 2008 से निगम के साथ कार्यकारी निदेशक <clears throat> जो थे ना, एग्जीक्यूटिव पावर इनके पास में थी ऑलरेडी इससे पहले। नंदलाल शर्मा ने हिमाचल प्रदेश कृषि यूनिवर्सिटी पालमपुर से जो है ना स्नातकोत्तर और इसके अलावा स्लोवेनिया से एमबीए की पढ़ाई है वो पूरी कर चुके हैं। ये हिमाचल प्रदेश सरकार के साथ संयुक्त उपक्रम एसजीवीएन के अध्यक्ष और सह प्रबंध निदेशक ऑलरेडी ये रह चुके हैं ये। अब बात करते हैं इस डिपार्टमेंट की जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, HERC department, Haryana electricity regulatory commission. पहले तो आप लोगों को ये याद रहना चाहिए कि हरियाणा भारत का ना पहला राज्य है जिसके अंदर पूरे हरियाणा के अंदर बिजली पहुंची थी सबसे पहले, और वो तारीख भी नवंबर की ही थी। अब वो तारीख आने भी वाली है, वैसे उनतीस नवंबर 1970 की बात है। तब पूरा भारत का पहला राज्य था जिसने हंड्रेड परसेंट अपने गाँव तक बिजली से जोड़ दिया था 1970 तक। और उस टाइम पे मुख्यमंत्री आप सभी को शायद याद होगा, ये वाला क्वेश्चन तो आप सभी को याद होगा, ठीक है ना, क्या है, बंसी लाल जी थे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद आपको है। चलिए सर, दूसरी बात आपको ये याद रखना है कि हरियाणा के अंदर जो है ना 1970 के अंदर यानी कि 1970 के अंदर जो बिजली का जो प्रोडक्शन था उसकी कैपेसिटी लगभग कितनी थी, तो उस टाइम पे लगभग तीन सौ मेगावाट थी, ठीक है ना, जो आज के टाइम में यूँ कह सकते हो आप लोग जो बढ़ के लगभग 6000 के आसपास हो चुकी है, 6000 मेगावाट। हालांकि एग्जैक्ट तो 6000 नहीं है, थोड़ी कम है, लेकिन आप मोटे तौर पे 6000 के पास आप लोग याद कर सकते हो। अच्छा, हरियाणा राज्य के अंदर बिजली बोर्ड है वो कब बना था? हरियाणा राज्य का बिजली बोर्ड कब बना था? तो हरियाणा राज्य का बिजली बोर्ड की स्थापना हुई थी वैसे 3 मई को हुई थी, 1967 को हुई थी, लेकिन दिक्कत ये थी बाद में इसको और भी इसमें चेंजेस वगैरह किए गए थे। और बिजली बोर्ड जो थे ना हरियाणा के, उसको दो निगम भी बनाए गए हैं इसके अंदर। अब वो निगम जो बने हैं ना हरियाणा के, वो बने हैं 14 अगस्त को, आज़ादी से एक दिन पहले याद कर लेना, उन्नीस सौ अठानवे। बिजली निगमों के चेयरपर्सन मैंने कई बार पढ़ाए हैं आपको, पी के दास जी हैं। और ये दो निगम कौन कौन से हैं हरियाणा के अंदर? देखो, एक तो निगम है हरियाणा के अंदर हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड, HVPNL जिसको कहते हैं। एक है Haryana power generation corporation limited, ठीक है ना, Haryana power generation corporation limited. तो एक तो बात आप ये याद कर लेना। अच्छा, इसके अलावा हरियाणा के अंदर जो है ना, हरियाणा का पहला जो एक एनर्जी पार्क है वो कहाँ बना था? हरियाणा का पहला एनर्जी पार्क अगर आपसे पूछा जाए तो वो आप याद कर लेना। ये एक्चुअली ऊर्जा का पार्क था नोलथा नाम की जगह है, नोलथा। नोलथा एक आपका स्कूल है, जवाहर नवोदय विद्यालय है, और ये पानीपत के अंदर पड़ता है, पानीपत में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। वैसे हरियाणा में आज टोटल 20 के आसपास ये एनर्जी पार्क हैं टोटल। अच्छा, हरियाणा का ऐसा कौन सा जिला इसमें 24 घंटे बिजली, यानी कि मारा गांव जगमग गांव योजना 24 घंटे पहले पहुंची, मतलब वो जिला है पंचकुला। पंचकुला के अंदर 24 घंटे वो मारा गांव जगमग गांव योजना 100% यहाँ पे काम पूरा किया है। अच्छा, सोलर एनर्जी से रिलेटेड एक डिपार्टमेंट और भी है, मुझे याद आ रहा है, वो क्या है आपका Haryana renewable energy, Haryana renewable energy development authority करके इसका, या एजेंसी है, सॉरी, हरियाणा, आ, इसका नाम Haryana renewable energy development agency ही है। और ये कहाँ पे है? ये भी है पंचकुला के अंदर है। इसकी स्थापना भी हुई थी मई 1997 के अंदर हुई थी। सोलर एनर्जी से रिलेटेड सारा काम यही देखता है, ठीक है। अच्छा सर, इसके अलावा एक बात और याद रखिएगा आप लोग कि हरियाणा राज्य जो है ना, हरियाणा के अंदर दो ये बिजली कंपनियां हैं, वितरण कंपनियां हैं, जिसके तहत हमारे घरों में बिजली आती है। एक दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम है और एक है उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम है। दोनों आप लोगों को जरूर याद रख लेना डियर, ठीक है। उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? पंचकुला में। दक्षिण हरियाणा कहाँ पे है? हिसार में। उत्तर हरियाणा वाली का जो ऑपरेशन सेंटर है वो कहाँ पे है? वो रोहतक में। दक्षिण हरियाणा वाले का ऑपरेशन सेंटर कहाँ पे है? वो दिल्ली में है। इन दोनों बिजली निगम के चेयरपर्सन पी के दास है, ये भी याद कर लेना आप लोग। अच्छा, इसके अलावा जो है ना, एक बात और याद रखिएगा कि हरियाणा के बिजली मंत्री कौन है? रणजीत चौटाला है, ये ध्यान रखना। अच्छा, हरियाणा राज्य को वैसे ऊर्जा वर्ष कब घोषित किया गया था? 2010 को हरियाणा राज्य को ऊर्जा वर्ष घोषित किया गया था। अच्छा, हरियाणा में एक इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ये हम कई बार पढ़ चुके हैं, ये है गुरुग्राम में। गुरुग्राम में इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर है।
अच्छा, इसके अलावा अगर मैं यूं कहूं कि हरियाणा के अंदर आ, कौन सा ऐसा जिला है जिसके अंदर एक सोलर पावर प्लांट और सोलर और बल्कि विंड पावर प्लांट ये बनाया जा रहा है। सोलर वाला तो मेन मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पे बनने वाला है। सोलर वाला बनने वाला है बुंदकला के अंदर। बुंदकला, बुंदकला यमुनानगर का एक गांव है और यहाँ पे Haryana power generation corporation limited बना रही है, यमुनानगर के अंदर सोलर प्लांट बना रही है। और जो विंड वाला है ना वो बनने वाला है गुरुग्राम के अंदर, ठीक है। ये बात भी आपको जरूर याद रखना। वैसे दो बनने वाले हैं विंड वाले हरियाणा के अंदर, ऑलरेडी प्रोजेक्ट स्टार्ट हो चुका है। एक तो गांव है चकली गांव है, ठीक है ना, चकली रामसर गांव है, और एक है गुरुग्राम, एक है गुरुग्राम। इन दो के अंदर विंड वाली या पवन ऊर्जा परियोजना है वो स्टार्ट होने वाली है हरियाणा के अंदर। अच्छा, हरियाणा में एक राजीव गांधी अक्षय पार्क है, ये कई बार पूछा जाता है, ये गुरुग्राम में ही है, तो करके मुझे याद आ गया, ये भी याद रख लेना आप लोग। वैसे हरियाणा राज्य के अंदर जो ये अक्षय ऊर्जा पार्क है ना, इसकी स्थापना स्टार्टिंग में पानीपत के अंदर हुई थी, तो ये भी याद रखना। अच्छा, इसके अलावा हरियाणा के अंदर एक भी याद रखना कि जीरो एनर्जी हाउस है वो कहाँ पे बना हुआ है। Zero energy house, zero energy house Haryana में बना हुआ है सिरसा जिले के अंदर, सिरसा जिले के अंदर है जीरो एनर्जी हाउस, इसको भी जरूर याद रखना आप लोग। हरियाणा में बहुत सारे थर्मल प्लांट भी है, उनको भी आप लोग याद कर सकते हो। थर्मल प्लांट में आपको मैं मेन मेन बताऊं तो कौन से याद रखने हैं आपको। देखो, एक तो आपको याद रखना है सबसे पुराना याद रखना है, और वो कहाँ का है, वो है पानीपत का है, सबसे पुराना है 1979 का है, पानीपत वाला है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसकी कैपेसिटी भी याद कर लेना आप लोग, तेरह सौ सतासठ पॉइंट आठ जीरो के आसपास है, लगभग मेगावाट में है। हरियाणा का सबसे पुराना है ये। अच्छा, एक आप याद रखना राजीव गांधी, राजीव गांधी ये कहाँ पे है सर? ये पड़ता है हिसार के अंदर पड़ता है। अच्छा सर, हिसार में पड़ता है। इसकी स्थापना हुई थी 2010 के अंदर हुई थी। इसका नाम पहले मेघा, मेघा थर्मल प्लांट था, हिसार के खेदड़ में है ये, और इसकी कैपेसिटी लगभग 1200 मेगावाट में है। अच्छा, इसके अलावा याद करना आप लोग हरियाणा के अंदर जो है ना, एक है महात्मा गांधी, ठीक है ना, एक है महात्मा गांधी। अच्छा, महात्मा गांधी और इंदिरा गांधी ये दोनों ही झज्जर के अंदर है, लेकिन आ, महात्मा गांधी सबसे बड़ा नहीं है, बस इतना याद रखना। महात्मा गांधी तो 2012 के अंदर बन गया था और इसकी कैपेसिटी तो लगभग 1320 मेगावाट है, लेकिन इंदिरा गांधी हरियाणा का सबसे बड़ा है और इंदिरा गांधी जो है ना, इसकी कैपेसिटी कितनी है, 1500 मेगावाट है, जो कि हरियाणा राज्य का सबसे बड़ा पावर प्लांट है फिलहाल के लिए। ये क्वेश्चन कई बार पेपरों में आ गया कि हरियाणा राज्य का सबसे बड़ा पावर प्लांट कौन सा है, तो Indira Gandhi thermal power plant है, ये झाड़ली के अंदर पड़ता है, झाड़ली झज्जर के अंदर पड़ता है, तो इसको जरूर याद रखना। वैसे सबसे छोटा कौन सा है, तो दीनबंधु छोटू राम है, वो 600 मेगावाट का है, वो हरियाणा के यमुनानगर जिले में पड़ता है, ठीक है। अच्छा, पानी से भी बिजली बनाते हैं क्या वैसे हम लोग? हाँ, पानी से भी हम बिजली बनाते हैं। ककरोई सुना आपने? ककरोई सुना होगा, ककरोई सुना होगा आपने। ककरोई यमुनानगर पे, सॉरी ककरोई यमुनानगर में नहीं है, सोनीपत में है।
सोनीपत में यमुना, ठीक है ना। यमुनानगर में भी एक है इनका, और वो यमुनानगर का नहर पे, क्योंकि यमुनानगर नहर है, पश्चिमी यमुना नहर है, वहाँ पे भी प्लांट लगा हुआ है जहाँ पे हम लोग पानी से बिजली बनाते हैं। ककरोई वाला थोड़ा पेपरों के पर्सपेक्टिव इंपॉर्टेंट है, बाकी आप दोनों भी याद कर लें तो भी चलेगा। अच्छा, नॉर्थन इंडिया का न्यूक्लियर सेंटर एकमात्र कहाँ पे, दो बार पेपरों में आ गया ये गोरखपुर, बाकी दो से ज़्यादा बार भी आ गया होगा शायद गोरखपुर फतेहाबाद में, इसको भी शायद आप याद रखोगे, 2036 तक चल जाएगा ये। एटम ऑन व्हील अभी मैंने थोड़े दिन पहले करंट अफेयर पढ़ाया था, याद हो तो आपको, इसलिए नहीं स्टार्ट किया है वो। सो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एनीवे, अगला सवाल है, हरियाणा में निजी दुर्घटना योजना के तहत आकस्मिक मौत या स्थायी विकलांगता के मामले में कितने लाख रुपए के मुआवजे के पात्र होंगे? तो हरियाणा में निजी दुर्घटना योजना के तहत आकस्मिक मौत मतलब एकदम से एक्सीडेंटल डेथ हो जाती है या परमानेंट डिसेबिलिटी होती है, उनको 5 लाख रुपए दिए जाएंगे। ये बिजनेसमैन के लिए एक बड़ी राहत है। व्यापारी सामूहिक निजी दुर्घटना योजना के तहत हजारों व्यापारी सोशल सिक्योरिटी के दायरे में अब आ गए हैं। इस योजना के तहत अगर एक्सीडेंटल डेथ होती है या परमानेंट डिसेबिलिटी होती है तो उसके मामले में 5 लाख रुपए के मुआवजे दिए जाएंगे। 10 रुपए प्रति वार्षिक के हिसाब से उनको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। हरियाणा व्यापारी कल्याण बोर्ड HTWB के द्वारा विकसित एक ऑनलाइन पोर्टल है, इसके ऊपर इसके लिए additional chief secretary Anurag Rastogi ने इसके लिए नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। तो जीएसटी एक्ट 2017 के तहत रजिस्टर्ड टैक्स पेयर होना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके उनको ये लाभ मिलने वाला है। मतलब पार्टनरशिप फर्म, स्वामित्व फर्म है या जीएसटी फर्म, जीएसटी भरना चाहिए, टैक्स भरना चाहिए, उन्हीं को ही ये योजना का लाभ दिया जाएगा। हर किसी का अपना अपना एक बेनिफिट होगा इसमें। आमा डबलम चोटी पर तिरंगा फहराने वाली पहली हरियाणवी पर्वतारोही कौन बनी है? ये बनी है रीना भट्टी, हिसार की है रीना भट्टी। और बेटी हुई है कि टैगलाइन चुभती थी इनको करके फिर इन्होंने रीना भट्टी ने ऐसा काम किया कि आज ये चर्चा का विषय फिलहाल के लिए। हरियाणा प्रदेश की पहली महिला बनी है जो इस चोटी के ऊपर फतेह किया है। और इसके अलावा जो है ना, इन्होंने इससे पहले भी कई सारे रिकॉर्ड बनाए, जैसे 2022 में रीना भट्टी ने 8 चढ़ाई चढ़ी थी और 2021 में 7000 किलोमीटर की चढ़ाई करी थी, 6000 मीटर एक राज्य स्तर पर 6000 मीटर 70 घंटे में 2 चढ़ाई करके रिकॉर्ड बनाया था। दूसरा रिकॉर्ड इनका नेशनल लेवल का है, 24 घंटे में माउंट एल्ब्रस की चोटी को फतेह इन्होंने किया है। तो कई सारे 105 किलोमीटर की साइकिलिंग करके भी रिकॉर्ड इन्होंने बनाया हुआ है। और जो आमा डबलम है ना, ये 6812 मीटर की ऊंचाई है ये, और ये नेपाल हिमालय के हिस्से हैं, मतलब नेपाल माउंटेन के पार्ट में आती है। इस पे चढ़ाई इन्होंने अभी हाल ही में पूरा की है। तो चलिए बच्चों, आज का लेक्चर इतना ही था और मिलते हैं अगली क्लास में हम लोग। आप मुझे बताइए, अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव का उद्घाटन हरियाणा में आ, कौन करेंगे, इसके बारे में विस्तार से बताना। कल फिर हाजिर होता हूँ लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक स्टे हैप्पी, स्टे हेल्दी।